हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का captain Pc Gamer YouTube channel पे। आज मैं आपको बताऊंगा, अगर आपका बजट 70 से 85,000 रुपीज़ के अंदर है और आप चाहते हैं अल्टीमेट एक पीसी बिल्ड करना जो कि आपको 1440p यानी कि 2K अल्ट्रा सेटिंग पे गेमिंग कर पाए, वो भी आज के जितने भी ट्रिपल ए टाइटल है सभी गेम आप 100 प्लस एफ पी एस आपको मिलेगा, तो आप बिल्कुल सही वीडियो में आए हैं। ये बस एक गाइड वीडियो है, यहाँ पे मैं कोई आपको फिजिकल बिल्ड करके नहीं दिखाऊंगा और पीसी बिल्ड करने के समय कौन-कौन सी बात है ऐसी जो कि आपको ध्यान में रखना चाहिए वो भी मैं आपको बताऊंगा। और एक चीज़ दोस्तों, 97.5% ऐसे लोग हैं जो कि हमारे वीडियो को देखते हैं लेकिन चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमको मोटिवेट कीजिए ताकि और भी वीडियो हम आप लोगों के लिए ला सकें। तो ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए चलिए वीडियो को करते हैं शुरू। पीसी बिल्ड में सबसे ज़्यादा जो पैसा खर्च होता है वो है सीपीयू, जीपीयू और मदरबोर्ड पे। तो ये चीज़ हमें ध्यान से खरीदना है क्योंकि सीपीयू, जीपीयू, मदरबोर्ड बार बार हम चेंज नहीं करेंगे। तो सीपीयू की बात करें तो यहाँ पे आपको मैं बोलूँगा एएमडी का 7000 सीरीज़ का राइजन 5 7600 को ले सकते हैं, जो कि 6 कोर 12 थ्रेड के साथ आता है। और इसकी बूस्ट क्लॉक की बात करें तो 5.1 की घाट तक आपको देखने को मिल जाता है। ए एम फाइव सॉकेट के साथ आता है और ये T T R five RAM को भी सपोर्ट करता है। और ये जेन 4 आर्किटेक्चर बेस्ड सीपीयू है, तो आपको गेमिंग में कोई भी दिक्कत नहीं होगी। आप 1440p गेमिंग के लिए भी ये बहुत ही अच्छा एक सीपीयू है, आप आराम से 1440p लेवल पे गेमिंग कर सकते हैं। और इसकी प्राइसिंग की बात करें तो ये लगभग आपको 18,530 रुपीज़ के अंदर देखने को मिल जाता है वेदांत कंप्यूटर में। अमेजन में प्राइस थोड़ा सा इसका ज़्यादा है, आपको जहाँ से सस्ता पड़े आप वहाँ से इस सीपीयू को बाय कर सकते हैं। और अभी बात करते हैं मदरबोर्ड की, तो मदरबोर्ड कौन सा लेना चाहिए? मैं बोलूँगा आप Asus का टफ सीरीज का ले सकते हैं, जो कि ए सिक्स ट्वेंटी मदरबोर्ड, जो कि प्राइसिंग की बात करें तो लगभग 13,300 रुपीज़ के आसपास देखने को मिल जाता है एम डी कंप्यूटर में। और अमेजन में प्राइस इसका थोड़ा सा ज़्यादा है, वो 17,000 रुपये दिखा रहा है। और ये 4 रैम स्लॉट के साथ आता है और इसमें आपको 2 जेन 4 वाला N V S S D का लगाने का भी ऑप्शन मिल जाता है। और हीट सिंक भी इसका ठीक ठाक है, क्योंकि टफ सीरीज का है तो इसे बिल्ड क्वालिटी लेके आपको कोई भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। हीट सिंक भी इसका बहुत अच्छा है, आप चाहे तो ये वाला भी मदरबोर्ड ले सकते हैं। अभी बात करते हैं ग्राफिक कार्ड की, तो ग्राफिक कार्ड यहाँ पे कौन सा लेना चाहिए? मैं यहाँ पे आपको 3 ग्राफिक कार्ड का ऑप्शन दूंगा। पहला होगा 4060, दूसरा होगा 4060 Ti और तीसरा होगा 7600 XT। तीनों में से आपको कौन सा ग्राफिक कार्ड लेना चाहिए वो मैं बताता हूँ अभी। जिन लोगों का बजट 70 से 80,000 के अंदर ही फुल पीसी बिल्ड करना चाहते हैं मॉनिटर के साथ, तो वो लोग 4060 के साथ बिल्ड कर सकते हैं। और अभी बात करते हैं 4060 या फिर 7600 XT, कौन सा इन दोनों में से आपको लेना चाहिए। प्राइसिंग की बात करें तो अगर आप 4060 Ti लेते हैं तो आपको पड़ेगा 35,350 रुपीज़ के आसपास, और अगर आप 7600 XT को लेते हैं तो वो आपको पड़ेगा 34,100 रुपीज़ के आसपास। 4060 Ti eight G B V RAM के साथ आता है और 7600 XT sixteen G B V RAM के साथ आता है। दोनों में आपको ह्यूज डिफरेंस लग रहा है कि इस eight G B versus sixteen G B V RAM होने की वजह से बहुत ही ज़्यादा शायद एफ पी एस मिलेगा, ऐसा नहीं है। लेकिन ओवरऑल देखा जाए तो 4060 Ti 7600 XT से बेहतर आपको परफॉर्मेंस देगा। और दोनों ही ग्राफिक कार्ड में आपको ए आई फीचर्स देखने को मिल जाता है। एनवीडिया में आपको रे ट्रेसिंग मिलता है, डी एल एस एस 3 का भी सपोर्ट मिलता है और एनवीडिया ब्रॉडकास्ट का भी सपोर्ट मिलता है। और ए एम डी में आपको आता है एफ एस आर।
थ्री का, और स्ट्रीम के लिए आपको नॉइस रिडक्शन वाला भी ये फीचर्स मिल जाता है। तो इधर भी बहुत अच्छा खासा फीचर्स है, लेकिन दोनों में अगर फ्रेम रेट की बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दोनों में से फोर्टी सिक्सटी टी आई में आपको ज़्यादा क्लॉक स्पीड मिलता है और टी डी पी भी यहाँ पे कम है 160 वाट का, और ए एम डी के कार्ड पे आपको 190 वाट का देखने को मिलता है। और ये मैं आपके ऊपर छोड़ता हूँ, अगर आप ये एनवीडिया के कार्ड को पसंद नहीं करते हैं तो आप ए एम डी के साथ जा सकते हैं, लेकिन ए एम डी से अच्छा है एनवीडिया का कार्ड जो कि फोर्टी सिक्सटी टी आई अगर आप लेते हैं तो आपको कोई निराश नहीं होगी। और अभी बात करते हैं रैम और स्टोरेज की, तो रैम आपको मिनिमम यहाँ पे सिक्सटीन जी बी लेना चाहिए। डी डी आर फाइव का कोई भी आप रैम ले सकते हैं। अगर आप कॉर्सेर का रैम लेते हैं जो कि फिफ्टी टू हंड्रेड मेगाहर्ट्ज़ वाला, तो आपको लगभग पड़ेगा फोर थाउजेंड थ्री हंड्रेड रुपीज़ के आसपास। ये सिंगल स्टिक है, अगर आप डुअल स्टिक लगाना चाहते हैं तो प्राइसिंग आपको थोड़ा सा बढ़ जाएगा। आप चाहे तो ये वाला रैम ले सकते हैं। और बात करते हैं प्राइमरी स्टोरेज की, तो मैं यहाँ पे बोलूँगा आप कोई भी जेन फोर वाला एस एस डी ले सकते हैं। मिनिमम आपको फाइव हंड्रेड जी बी के N V M S S D लेना चाहिए जेन फोर। अगर आप क्रूशल का लेते हैं तो लगभग आपको फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़ के आसपास देखने को मिल जाता है। तो अभी बात करते हैं पावर सप्लाई की, तो पावर सप्लाई आपको कितने वाट का लेना चाहिए। अगर आप फोर्टी सिक्सटी टी आई के साथ चाहते हैं और फ्यूचर में कोई भी अपग्रेड वगैरह नहीं करते हैं तो आपको मिनिमम सिक्स फिफ्टी वाट का पावर सप्लाई लेते हैं तो इनफ है। फोर्टी सिक्सटी टी आई के साथ जो पावर सप्लाई रिकमेंड किया गया है वो है फाइव फिफ्टी वाट, लेकिन हम सिक्स फिफ्टी वाट का लेंगे। आप एम एस आई का ले सकते हैं सिक्स फिफ्टी वाट का पावर सप्लाई जो कि एटी प्लस ब्रोंज सर्टिफाइड के साथ आता है और ये पाँच साल की वारंटी के साथ आता है और ये नॉन मॉडुलर पावर सप्लाई है। प्राइसिंग की बात करें तो फोर थाउजेंड सेवन थर्टी रुपीज़ के आसपास आपको देखने को मिलता है। अगर आप फ्यूचर में ग्राफिक कार्ड वगैरह अपग्रेड करना चाहते हैं तो फिर आपको थोड़ा सा ज़्यादा वाट वाला पावर सप्लाई लेना चाहिए। और अभी बात करते हैं कैबिनेट की, तो कैबिनेट मैं आपके ऊपर छोड़ता हूँ, आप अपने बजट के हिसाब से कैबिनेट को ले सकते हैं, जो आपको पसंद है उस हिसाब से। थ्री थाउजेंड से लेके फोर थाउजेंड के अंदर बहुत सारे आपको कैबिनेट देखने को मिल जाते हैं अमेजोन में, कोई भी आप उनमें से कैबिनेट ले सकते हैं। या फिर हमने रिसेंटली एक video बनाया था जो कि टॉप फाइव कैबिनेट था अंडर फाइव थाउजेंड रुपीज़ के अंदर। डिस्क्रिप्शन में आपको video का लिंक मिल जाएगा या फिर ऊपर आप आई बटन पर क्लिक करके भी video को देख सकते हैं। और एक चीज़ मैं यहाँ पे आपको कहना चाहूँगा, यहाँ पे मैंने जितने भी कंपोनेंट को बताया सभी को आप लिस्ट बना के ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों जगह आप चेक करके देखिए, आपको जहाँ भी सस्ता पड़े वहाँ से आप कंपोनेंट लेके पीसी बिल्ड कर सकते हैं खुद से ही, या फिर आप दुकान में पीसी स्टोर में जाके भी पीसी बिल्ड कर सकते हैं, वो आपके ऊपर है। आपको जहाँ पे सस्ता पड़े उस हिसाब से आप पीसी बिल्ड कर सकते हैं। तो आशा करते हैं दोस्तों ये video देख के आपको मदद हुआ है। अगर आपका कोई भी सवाल या सुझाव हो तो नीचे कमेंट में आप पूछ सकते हैं। और अभी तक आपने video को देखा है तो चैनल को लाइक शेयर कमेंट करना मत भूलिए। मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट video में, तब तक के लिए bye bye and take care.